Hello everyone, welcome to the channel. आप सभी का स्वागत है यार एक और नई वीडियो ऑफ 20 मिनट chemistry में। एंड इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हाइब्रिडाइजेशन की। मैं आप लोगों को ट्रिक बताने वाला हूं कि हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकाल सकते हैं आप सबसे कम टाइम में, और यार उसके बाद एक बार आपके पास हाइब्रिडाइजेशन आ गई तो यार कैसे टाइप के आपके सवाल पूछे जा सकते हैं, ये सारी चीजें इस पर्टिकुलर वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन की बात करूं तो यार ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपकी NEET पर्सपेक्टिव से मैं बात करूं, यहां से यार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बच्चों को यार हाइब्रिडाइजेशन निकालने में ही दिक्कत होती है। हालांकि बहुत आसान है, एक यार हल्का सा मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, वो ट्रिक आप यार अप्लाई करोगे तो डेफिनेटली आपसे सारे के सारे टाइप के क्वेश्चंस होने लगेंगे हाइब्रिडाइजेशन से रिलेटेड। ऑलराइट, तो चलो यार इस पर्टिकुलर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको पता है यार हमारा कंप्लीट ड्रॉपर बैच चल रहा है पीसीबी का, और उसमें complete physics, complete chemistry, complete biology हो रही है, टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, प्रैक्टिस सेशंस अवेलेबल है। तो आप वो चाहें तो यार ऐप और डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। उसकी प्राइस फोर ट्रिपल नाइन रुपीज़ है। और अगर आप इंडिविजुअल सब्जेक्ट के कोर्सेज लेना चाहें तो यार chemistry का कोर्स चल रहा है टू फोर डबल नाइन में, उसमें यार पूरी chemistry, फिजिकल की हो, इनऑर्गेनिक chemistry हो या ऑर्गेनिक chemistry हो, टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, प्रैक्टिस सेशन मिल रहे हैं, पीवाई की उसके वीडियो सॉल्यूशंस मिल रहे हैं। तो अगेन आप वेबसाइट और ऐप पे जाके जरूर चेक चेक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी यार आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं ट्रिक टू फाइंड हाइब्रिडाइजेशन। ध्यान से समझना यार, अगर आपको कोई से भी मॉलिक्यूल में जो सेंट्रल एटम होता है, है ना, उसकी आपको हाइब्रिडाइजेशन पूछ रहा है, तो आपको सबसे पहले क्या निकालना है, आपको निकालना है स्टेरिक नंबर। ध्यान से सुनना यार, है ना, बहुत आसान है, बस अभी आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगे ना। तो सबसे पहले आप लोग क्या निकालते हो, स्टेरिक नंबर, जिसको मैं किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूं, एस एन से। कैसे निकालते हो, half V plus M minus C plus A, ऐसे करके यार आपको स्टेरिक नंबर निकालना है। अब ये समझो वी क्या है, वी है आपका number of valence electron in central atom. तो यार आपका कोई सा भी मॉलिक्यूल होता है तो उसका एक सेंट्रल एटम होता है, तो सेंट्रल एटम में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो क्या कहलाते हैं, वी। एम क्या कहलाते हैं, एम कहलाते हैं number of monovalent atoms. Monovalent atoms बोले तो जिसकी यार वैलेंसी वन है, जैसे आपके यार हाइड्रोजन हो गए, है ना, वो आपको काउंट करना है, कितने हाइड्रोजन है ये आपको काउंट करना है। हेलोजन्स उनकी वैलेंसी क्या रहती है, वन रहती है, तो आपका फ्लोरीन हो गया, क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, आयोडीन हो गया, तो ये सारे आपको एम में काउंट करने हैं। सी क्या है, कटायनिक चार्ज, तो जो भी कटायनिक चार्ज है वो देखो आपको सब्ट्रैक्ट करना है, माइनस सी है। और ए क्या है आपका अनायनिक चार्ज, तो अनायनिक चार्ज आपको क्या करना है, ऐड करना है। तो आपको इस तरीके से स्टेरिक नंबर निकाल देना है। अब स्टेरिक नंबर एक इंटीजर निकल के आएगा। अगर यार वो आपका स्टेरिक नंबर मान लीजिए दो आ रहा है तो आपकी हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगी, एसपी। अगर आपका स्टेरिक नंबर तीन आ रहा है तो हाइब्रिडाइजेशन हो जाती है एसपी टू। अगर स्टेरिक नंबर चार आ रहा है तो हाइब्रिडाइजेशन हो जाती है एसपी थ्री। सिमिलरली अगर पांच आ रहा है तो हाइब्रिडाइजेशन हो जाती है एसपी थ्री डी।
छह आ रहा है तो हाइब्रिडाइजेशन आ जाती है S P three D two, and अगर सेवन आ रहा है तो हाइब्रिडाइजेशन हो जाती है S P three D three. Seven तक ही जाती है यार आपकी हाइब्रिडाइजेशन। अच्छा, इसके अलावा और भी हाइब्रिडाइजेशन होती है, डी एस पी टू होती है, D two S P three होती है। तो यार वो सारी चीज़ें हम लोग यार कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में पढ़ते हैं। केमिकल बॉन्डिंग के लिए आपको ये हाइब्रिडाइजेशन सफिशिएंट है, और स्टेरिक नंबर जब निकालोगे तो हमेशा इंटीजर आएगा। ठीक है, अभी मैं आपको एग्जाम्पल दिखाऊंगा। एक बार ये फॉर्मूला रहता है स्टेरिक नंबर निकालने का, which is what, half into V plus M minus C plus A. दूसरा फॉर्मूला क्या रहता है स्टेरिक नंबर निकालने का? दूसरा फॉर्मूला रहता है नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर। कितने यार बॉन्ड पेयर हैं, मतलब ऐसे कितने पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं जो बॉन्डिंग में काम आ रहे हैं, उनको हम बोलते हैं बॉन्ड पेयर। और plus number of lone pair कितने हैं। बॉन्ड पेयर और लोन पेयर को भी यार ऐड करोगे तो भी आपके पास स्टेरिक नंबर आ जाएगा। और स्टेरिक नंबर यार क्या आ रहा है उसके हिसाब से आप हाइब्रिडाइजेशन फाइंड कर सकते हो। ठीक है, बॉन्ड पेयर में हम सिर्फ और सिर्फ काउंट कौन से करते हैं, सिग्मा बॉन्ड काउंट करते हैं। क्यों? क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन में सिर्फ और सिर्फ सिग्मा बॉन्ड रोल प्ले करते हैं, pi bond does not play any role in hybridization. तो आपके स्टेरिक नंबर निकालने के यार ये दो फॉर्मूले टाइप है ना, जो मैंने आपको डब्बे में ले लिए हैं, येलो कलर के डब्बे में। लेकिन फिर भी आपको अप्लाई कौन सा करना है फॉर्मूला, ये ऊपर वाला। आप लोग हमेशा ये ऊपर वाला फॉर्मूला अप्लाई करोगे, उसके बाद कैसे टाइप के यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो मैं अभी आप लोगों को समझाता हूं, है ना। चलो एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दिखाता हूं। सपोज करिए आपको बोल रहा है कि हाइब्रिडाइजेशन बताओ बी एफ थ्री में बोरॉन की, है ना। तो आपको क्या निकालना है, स्टेरिक नंबर कैसे निकालोगे, देखिए half number of valence electron in central atom, तो बोरॉन है सेंट्रल एटम, बिल्कुल। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, three, plus number of monovalent atoms. Monovalent atoms में आपको कौन कौन काउंट करने हैं, या तो हाइड्रोजन या फिर हैलोजन। तो देखो हैलोजन कितने हैं, तीन है, तीनों फ्लोरीन है आपके, तो ये आपने तीन कर दिया। कोई भी चार्ज दिख रहा है क्या ओवरऑल आपको मॉलिक्यूल पे कुछ भी चार्ज दिख रहा है? नहीं, तो कोई कटायनिक चार्ज नहीं है, कोई भी अनायनिक चार्ज नहीं है। तो स्टेरिक नंबर क्या आ रहा है, six by two which is three. Three के साथ स्टेरिक नंबर क्या आएगा, एस पी टू। अब इसके बाद आप लोगों से एक और सवाल पूछ सकता है। एक बार यार आपने हाइब्रिडाइजेशन निकाली, स्टेरिक नंबर निकाल लिया, अब आपसे पूछेगा कि कितने बॉन्ड पेयर हैं और कितने लोन पेयर हैं। तो नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर, जितने भी आपसे इसके बाद ये सवाल पूछ सकता है कि यार बॉन्ड पेयर कितने हैं और लोन पेयर कितने हैं। तो नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर, और बॉन्ड पेयर में हम कौन सा गिनते हैं, सिग्मा बॉन्ड। हाइब्रिडाइजेशन में हम सिर्फ काउंट क्या करते हैं, सिग्मा बॉन्ड। तो number of bond pair is equal to number of surrounding atoms. तो देखिए नंबर ऑफ सराउंडिंग एटम कितने हैं इसमें, तीन है, तो आपके तीन क्या हो जाएंगे, बॉन्ड पेयर। अब हमें पता है स्टेरिक नंबर का दूसरा फॉर्मूला क्या है, number of bond pair plus number of lone pair. तो स्टेरिक नंबर देखो आपका कितना आ रहा है, तीन, बॉन्ड पेयर भी कितने आ रहे हैं, तीन, तो मतलब ऑब्वियसली जीरो क्या होंगे, लोन पेयर। आ रही है बात समझ में? ऐसे करना है। देखो आपको और एग्जाम्पल दिखाऊंगा अभी, आपको बड़े आराम से सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। सी एच फोर, तीन एग्जाम्पल लेते हैं।
NH3 and water. और भी एग्जाम्पल दिखाऊंगा आपको, अब देखते जाइए। आपको इन तीनों की हाइब्रिडाइजेशन निकालनी है, बॉन्ड पेयर बताना है, लोन पेयर बताना है। स्टार्ट हो जाओ। चलो भैया वीडियो पॉज करो और आप तीनों की hybridization, number of bond pair and number of lone pair निकाल दो। कैसे निकालोगे? देखो पहले स्टेरिक नंबर निकाले, half number of valence electron in central atom. Central atom कौन है? कार्बन है। वैलेंस कितने? चार। Plus number of monovalent, monovalent में हाइड्रोजन काउंट करेंगे या फिर हेलोजन, तो चार हाइड्रोजन दिख रहे हैं, ये रहा चार। कोई कटायनिक चार्ज नहीं, कोई एनायनिक चार्ज नहीं। स्टेरिक नंबर कितना आ गया? Eight by two which is what four. तो हाइब्रिडाइजेशन कितनी आ गई? एस पी थ्री। अब इसके बाद आप निकालोगे नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर, किसके बराबर बराबर है? सराउंडिंग एटम के। तो सराउंडिंग एटम देखो कितने हैं, चार हैं, तो आपके चार क्या हो गए? Bond pair. अब हमें पता है बॉन्ड पेयर और लोन पेयर का एडिशन स्टेरिक नंबर के बराबर होता है। तो बॉन्ड पेयर चार हैं, स्टेरिक नंबर भी चार हैं, तो ऑब्वियसली लोन पेयर कितने रहेंगे? जीरो रहेंगे। अरे बात समझ में है ना। अब ये निकालो, हाफ सेंट्रल एटम कौन है? Nitrogen. Valence atom, valence electrons पांच, नंबर ऑफ मोनोवेलेंट तीन हाइड्रोजन दिख रहे हैं, कोई चार्ज दिख रहा है क्या? नहीं। चलो भैया कितने आ गए हाइब्रिडाइजेशन? चार, चार के साथ आ गई आपकी एस पी थ्री। अब देखो नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर, तो कितने सराउंडिंग एटम है? तीन, तो तीन क्या हो जाएंगे? बॉन्ड पेयर। एक क्या हो जाएगा? Lone pair. क्यों? क्योंकि bond pair plus lone pair का एडिशन किसके बराबर आना है? स्टेरिक नंबर के बराबर आना है। अब इसमें निकालो, स्टेरिक नंबर निकालोगे तो सेंट्रल एटम कौन है? ऑक्सीजन। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने? छह। मोनोवेलेंट कितने? दो हाइड्रोजन दिख रहे हैं, बिल्कुल है ना। कोई चार्ज है क्या? नहीं है यार। तो स्टेरिक नंबर अगेन चार आ गया, हाइब्रिडाइजेशन आ गई एस पी थ्री। अब देखो सराउंडिंग एटम कितने हैं, सराउंडिंग एटम कैसे देखने हैं यार? सेंट्रल एटम है उसको छोड़ दो, उसके अलावा जितने भी बचते हैं वो सराउंडिंग एटम है। तो सेंट्रल तो कौन है? ऑक्सीजन। तो बाकी जो दो बचे हुए हाइड्रोजन है वो कौन है? सराउंडिंग। तो आपके दो क्या हो जाएगा? बॉन्ड पेयर, और सिमिलरली दो क्या हो जाएंगे? Lone pair. आ रही है बात समझ में? अब देखो आपको और एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ ना, मैं आपके लिए और एग्जाम्पल्स लेके आया हूँ। चलो सबसे पहले अब इसको करो, है ना, वीडियो पॉज करिएगा और अटेम्प्ट करिएगा। X E O three F two, again hybridization बतानी है, बॉन्ड पेयर बताना है और लोन पेयर बताने हैं। करिए, कैसे करोगे? पहले हाइब्रिडाइजेशन निकालो, steric number equals to half, central atom कौन है? जेनॉन। जेनॉन सेंट्रल एटम है तो जेनॉन में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? आठ, plus number of monovalent, monovalent में हाइड्रोजन काउंट करने हैं और हेलोजन काउंट करने हैं। तो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन तो डाइवेलेंट होता है यार, दो वैलेंसी होती है तो वो काउंट नहीं करोगे। मोनोवेलेंट चाहिए तो मोनोवेलेंट कौन है? फ्लोरीन है, तो कितने हैं? दो हैं। कोई चार्ज दिख रहा है क्या? नहीं, तो माइनस जीरो प्लस जीरो, बहुत अच्छी बात है। तो स्टेरिक नंबर कितना आ गया? पांच आ गया। पांच के साथ हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गई? एस पी थ्री डी। अब क्या देखोगे? नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर निकालने। तो नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर का मतलब आप नंबर ऑफ सराउंडिंग एटम बता दीजिए। तो भैया जेनॉन क्या है आपका? Central atom.
ये तीन ऑक्सीजन और ये दो फ्लोरीन, ये क्या है? सराउंडिंग एटम। तो सराउंडिंग एटम में आप सेंट्रल एटम को हटा के जितने भी एटम्स हैं सब कहाँ जाएंगे? सराउंडिंग में। तो सराउंडिंग में कितने दिख रहे हैं आपको? पांच दिख रहे हैं, तो पांच क्या हो जाएंगे? बॉन्ड पेयर, और जीरो क्या हो जाएंगे? Lone pair. एक यहाँ पे बच्चों को ये डाउट आता है कि वो लोग सराउंडिंग में भी मोनोवेलेंट ही काउंट करने लग जाते हैं। ये नहीं करना है। सराउंडिंग में कोई सा भी वैलेंसी हो ना यार, उसमें हमको कोई टेंशन की बात नहीं है। सराउंडिंग में हम ऑक्सीजन को भी काउंट करेंगे, फ्लोरीन को भी काउंट करेंगे। तीन ऑक्सीजन है, दो फ्लोरीन है, तो टोटल सराउंडिंग कितना हो गया? पांच। तो पांच बॉन्ड पेयर हो गया और आपका जीरो क्या हो गया? लोन पेयर। ठीक है, अब जैसे कुछ चार्ज्ड स्पीशी की बात करें तो जैसे देखो P C L four plus, इसका निकालो यार hybridization, bond pair, lone pair, और P C L four minus, चलो भैया इसका निकाल दो, है ना, P C L four minus, दोनों का निकाल दो यार फटाक से। देखो स्टेरिक नंबर निकालो दोनों में, steric number equals to half, central atom phosphorus, valence electron कितने? पांच, नंबर ऑफ मोनोवेलेंट, तो आपको कौन काउंट करने हैं, हेलोजन या फिर हाइड्रोजन, तो क्लोरीन है यार, हेलोजन है, कितने हैं? चार। कटायनिक चार्ज है, कटायनिक चार्ज क्या होता है? सब्ट्रैक्ट होता है, तो आप इसमें माइनस वन करोगे तो इसमें क्या आएगा? स्टेरिक नंबर आपका चार आ रहा है, हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री आ रही है। अब आप देखो बॉन्ड पेयर कितने, तो बॉन्ड पेयर के लिए क्या देखोगे? सराउंडिंग एटम, तो आपके चार क्लोरीन है ना यार, चारों के चारों क्या है? सराउंडिंग है यार, ठीक है, तो चार आपका बॉन्ड पेयर हो जाएगा और ऑब्वियसली जीरो लोन पेयर हो जाएगा। ऐसे ही यहां से स्टेरिक नंबर निकालो, हाफ, सेंट्रल एटम कौन है? फॉस्फोरस, तो पांच, मोनोवेलेंट कितने हैं? चार। अब अनायनिक चार्ज है, अनायनिक चार्ज आप ऐड करते हो, तो स्टेरिक नंबर कितना आ रहा है? पांच आ रहा है, पांच आ रहा है, तो एस पी थ्री डी। अब सराउंडिंग एटम कितने हैं? चार है ना यार, ये क्लोरीन सराउंडिंग एटम है, तो चार आपका क्या हो जाएगा? बॉन्ड पेयर, एंड ऑब्वियसली ए का क्या हो जाएगा? Lone pair. सही है, क्लियर है। अच्छा, अब कंफ्यूजन यहाँ आ सकता है कि भैया इनकी शेप्स और ज्योमेट्री बताइए, है ना, तो शेप और ज्योमेट्री हमारी V A C P R theory में हम पढ़ते हैं ना, तो उसके लिए मैं आपका सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अभी हम इस वीडियो में सिर्फ ये सीख रहे हैं कि हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकालते हैं और उसके बाद अगर बॉन्ड पेयर और लोन पेयर पूछ ले तो हमें यार कैसे निकालना है, ठीक है। अब जैसे मैं आपको ये लास्ट दो एग्जाम्पल दे रहा हूं, ये करिए ना, ये थोड़े अच्छे एग्जाम्पल्स हैं। आई थ्री माइनस और आई थ्री प्लस, इसका steric number, hybridization, bond pair, lone pair सब निकाल दो। चलो भैया करो, कैसे निकालोगे? Steric number equals to half, अच्छा सारे आयोडीन है यार, तो सेंट्रल एटम भी कौन होगा? आयोडीन होगा, बिल्कुल सेंट्रल एटम भी आयोडीन, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने? Seven, plus number of monovalent atom. अब यहां पे बच्चे से गलती होती है, आपने यार यहां पे जो आई थ्री माइनस था इसमें आपने एक आयोडीन को क्या बोल दिया है? सेंट्रल एटम बोल दिया है। अब आप उसको मोनोवेलेंट में काउंट नहीं कर सकते हो।
एक आयोडीन या तो वो सेंट्रल एटम में जाएगा या फिर वो मोनोवेलेंट में जाएगा। तो एक बार आप एक आयोडीन को सेंट्रल एटम में काउंट कर चुके हो तो आपके पास बाकी बचे हुए दो आयोडीन किसमें जाएंगे, मोनोवेलेंट में जाएंगे। तो यहाँ पे प्लस क्या होगा, टू होगा। मोनोवेलेंट एटम्स ऐड करोगे ना तो दो ही आयोडीन काउंट करोगे, क्योंकि एक आयोडीन कहां गया, सेंट्रल एटम में गया। ठीक है, अनायनिक चार्ज है तो अनायनिक चार्ज तो यार ऐड होता है। हाइब्रिडाइजेशन क्या आ रहा है, पांच के साथ एस पी थ्री डी। अब बॉन्ड पेयर और लोन पेयर, तो आपका देखो एक का एक आयोडीन तो कहां जा रहा है, सेंट्रल एटम में जा रहा है, तो सराउंडिंग एटम्स कितने हैं, बाकी बचे हुए दो एटम, दो आयोडीन के एटम, बाकी बचे हुए दो आयोडीन के एटम क्या है, सराउंडिंग वाले हैं, तो बॉन्ड पेयर कितना होगा, दो ही होगा। लोन पेयर कितने हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे। आई है बात समझ में। एक आयोडीन को अगर आप एक सेंट्रल एटम में चले गए तो वो मोनोवेलेंट में काउंट नहीं करना है, तो बाकी बचे हुए दो ही मोनोवेलेंट में काउंट करोगे। देखो तभी मैंने दो लिखा है, और वो जो बाकी बचे हुए दो हैं वो ही क्या है, सराउंडिंग है, तो बॉन्ड पेयर भी कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब वीडियो पॉज करो, आई थ्री प्लस निकाल के देखो यार, सोचो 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 कैसे करोगे। Steric number equals to half, iodine है, सेंट्रल एटम है, है ना, central atom iodine, valence electron कितने, seven, plus number of monovalent atoms, central atom को हटा दो तो बाकी बचे हुए दो आयोडीन क्या होंगे, मोनोवेलेंट होंगे। कटायनिक चार्ज है वो तो सब्ट्रैक्ट करोगे आप, तो ये कितना आ रहा है, चार के साथ आ रहा है एस पी थ्री। अब क्या देखोगे, number of bond pair plus और नंबर ऑफ लोन पेयर, तो आपके सराउंडिंग आयोडीन एटम्स कितने हैं, दो ही हैं, एक तो सेंट्रल में गया, बाकी बचे हुए दो क्या रहे, सराउंडिंग आयोडीन एटम्स रहे, तो आपका दो क्या आ रहा है, बॉन्ड पेयर, और दो ही क्या रहेगा, लोन पेयर। तो ऐसे टाइप के भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ऑलराइट, तो यार ये सारी चीज यार मैंने आपको एक ट्रिक समझा दी है हाइब्रिडाइजेशन निकालने की, आपको बॉन्ड पेयर और लोन पेयर निकालने की। इस फॉर्मूले को आप लोग अप्लाई करिएगा, है ना, आप लोग हमेशा क्वेश्चन को जल्दी तरीके से सॉल्व कर लोगे और आप लोग करेक्ट तरीके से सॉल्व करोगे इस पर्टिकुलर फॉर्मूले से। ठीक है, तो यार इसको और कोई और जो आपके मॉलिक्यूल्स है उस पर अप्लाई करके देखना, आप बढ़िया तरीके से आपको चीज़ें और अच्छे से समझ में आ जाएंगे। ऑलराइट, तो चलो यार ऐसे ही यार आपके वीडियोस आते रहेंगे ट्वेंटी मिनट chemistry में, उसे यार फॉलो करते रहिए। कॉन्सेप्ट बिल्डिंग सीरीज चल रही है, शानदार तरीके से आपको सारी चीज़ें आ, ऐसे छोटे छोटे वीडियोस बना के कवर कर दी जाएंगे। Alright, till then take care everyone, have a great great day, see you guys, bye bye.